हेलो फ्रेंड्स, ये एपिसोड वहीं से स्टार्ट होता है जहां सोल रो रही होती है और संजय कहता है कि तुम रो क्यों रही हो और कहता है कि तुम मुझे हमेशा देखकर रोने क्यों लगती हो। सोल और ऊंची आवाज में रोने लगती है। सब लोग इन्हें देख रहे होते हैं तो संजय इसे लेकर वहां से चला जाता है। ये दोनों एक शेड के नीचे खड़े हो जाते हैं। सोल संजय को देखने लगती है तो संजय कहता है कि ये लड़की मुझे ऐसे क्यों देख रही है। संजय इसके पास आता है और कहता है कि तुम क्या हो। तो सोल कहती है कि मैं आपकी बहुत बड़ी फैन हूँ। संजय कहता है कि ये तुम क्या कह रही हो। फिर सोल कहती है कि मेरा नाम किम सोल है। संजय कहता है कि मैं जानता हूँ, इसके स्कूल बैच पर इसका नाम लिखा हुआ होता है। फिर संजय कहता है कि तुम मुझे हमेशा देखकर रोने क्यों लगती हो। तो वो कहती है कि मुझे आप एक डॉग की याद दिलाते हो, वो डॉग बहुत अच्छी स्विमिंग करता है। संजय कहता है कि मैं तुम्हें एक डॉग जैसा लगता हूँ। सोल उसे कहती है हाँ। सोल उसे हाँ भी कहती है और नहीं भी। फिर संजय कहता है कि तुम मेरा नाम कैसे जानती हो और तुम उस दिन पूल कंपटीशन पर कैसे पहुंच गई थी। फिर सोल झूठ बोलती है और कहती है कि मैं स्विमिंग की फैन हूँ और मेरा डॉग भी बहुत अच्छी स्विमिंग करता था, तो मुझे तुम्हें देखकर अपने डॉग की याद आ गई और फिर मैंने तुम्हें हग कर लिया। संजय कहता है कि ये सब तुम्हें नॉर्मल लग रहा है। तो सोल ऊंची आवाज से हंसने लगती है। संजय कहता है कि मुझे अपने डॉग का नाम बताओ। सोल बहुत सोचने के बाद इसका नाम ऑल्टर बताती है। संजय सोल की वॉच वापस करता है। सोल को कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि इसने संजय को क्या कह दिया है, तो वो बहाना बनाती है कि मुझे लेट हो रही है। तो सोल वहाँ से चली जाती है और संजय भी वहाँ से चला जाता है। अब सोल अपनी क्लास में आती है और कहती है कि मैंने कल का दिन ख्वाब समझकर एंजॉय ही नहीं किया। अब सोल अपनी क्लास में आती है तो सब फ्रेंड्स एंजॉय कर रही होती हैं। सोल ये सब देखकर बहुत खुश होती है और सबको हेलो कहती है। सोल सबसे बात करके खुश होती है जैसे बहुत साल बाद मिल रही हो। सब क्लासमेट इसे देखकर हैरान हो रहे होते हैं कि ये कैसे बात कर रही है। फिर सोल की बेस्ट फ्रेंड कहती है कि तुम्हें कल क्या हुआ था। सोल अपनी फ्रेंड ही उनजू को देखकर बहुत खुश होती है। इसकी दोस्त इस पर गुस्सा करती है कि तुम्हें कल क्या हुआ था, मैं बहुत डर गई थी और तुमने कल पहली बार जिंदगी में क्लास स्किप की है। फिर इसकी टीचर आ जाती हैं। अब इनकी क्लास स्टार्ट होती है। अब सोल अपनी वॉच को देखने लगती है और कहती है कि मैं पास्ट में आ गई हूँ, ये वॉच एक टाइम मशीन है और अगर मैं इसे दोबारा प्रेस करूंगी तो मैं वापस चली जाऊंगी। टीचर सोल को बुलाने लगती हैं तो सोल बटन को प्रेस कर देती है और सोल बहुत डर जाती है। इसकी दोस्त इसे कहती है कि टीचर तुम्हें बुला रही हैं। वो हैरान हो जाती है कि वो टाइम ट्रेवल नहीं कर पाती और वो कहती है कि मैं यही हूँ। अब वो प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए बोर्ड पर आती है मगर इसे कुछ भी नहीं आ रहा होता। वो अपनी टीचर से कहती है कि मेरे पेट में बहुत दर्द हो रहा है, तो इसकी टीचर इसे जाने का कहती हैं। तो वो मेडिसिन के बहाने संजय को देखने आ जाती है।
संजय फिजिकल प्रैक्टिस कर रहा होता है। सोल संजय को देखकर स्माइल कर रही होती है। वो कहती है कि मैं पास्ट में आ गई हूँ, पर मैं संजय के करीब कैसे जाऊँ? फिर सोल को कोई स्मेल आती है तो वो वहाँ से चली जाती है। सोल को जाते हुए संजय देख लेता है। कुछ स्टूडेंट स्मोकिंग कर रहे होते हैं तो एक लड़का इनको मारने लगता है। फिर सोल दीवार से छलांग लगाती है और कहती है कि तुम लोग स्मोकिंग कर रहे हो। स्विमर को परेशानी होती है तो ये लड़का इसकी बात सुनकर हंसने लगता है। तो अचानक स्मोकिंग करने वाले लड़कों के फ्रेंड्स आ जाते हैं तो ये मारने वाला लड़का सोल को लेकर वहाँ से भागने लगता है। ये दोनों एक जगह छुप जाते हैं और बच जाते हैं। सोल कहती है कि ये कितने बुरे स्टूडेंट थे। अब हमें इस लड़के का नाम पता चलता है। इस लड़के का नाम ताइसुंग होता है। ये भी फ्यूचर में एक स्टार था। सोल सबसे पहले इसकी फैन थी। सोल इसे देखकर बहुत खुश होती है और कहती है कि मैं तुम्हारी बहुत बड़ी फैन हूँ। फिर सोल कहती है कि मुझे तुम्हें देखकर बहुत खुशी हो रही है, मैंने काफी टाइम से तुम्हें नहीं देखा था। वो कहता है कि तुम काफी चेंज लग रही हो। ताइसुंग सिगरेट का बॉक्स इसे ले लेता है और सिगरेट पीने लगता है तो सोल इससे ये बॉक्स छीन लेती है। फिर अचानक वहाँ पे टीचर आ जाते हैं। टीचर सोल को वहाँ देखकर कहते हैं कि तुम क्लास स्किप कर रही हो। टीचर को देखकर ताइसंग वहाँ से भाग जाता है, पर सोल को कुछ समझ नहीं आता और सोल वहीं रह जाती है। टीचर सोल के हाथ में सिगरेट का बॉक्स देखकर समझते हैं कि शायद सोल सिगरेट पी रही थी और कहते हैं कि क्या तुम स्मोकिंग करती हो? तो टीचर इसे पनिशमेंट देते हैं। सोल इन्हें बहुत समझाने की कोशिश करती है कि वो स्टूडेंट्स को रोक रही थी, पर टीचर इसकी बात नहीं सुनते और इसे डांटने लगते हैं। जब टीचर इसे पनिशमेंट देते हैं तो संजय सोल को वहाँ देख लेता है और कहता है क्या तुम स्मोकिंग करती हो? तो सोल कहती है कि ये मेरा नहीं है, पर संजय इसकी बात नहीं सुनता और कहता है कि तुम यहाँ से जा सकती हो। तो सोल कहती है कि रुको, मैं हमारे दरमियान की गलत फहमी को दूर करना चाहती हूँ। अब सीन चेंज होता है। सोल अपने दोस्त के साथ लंच करने आती है तो सोल कहती है मुझे किसी के क्लोज जाने के लिए क्या करना होगा? इसकी दोस्त कहती है कि पहली मुलाकात बहुत असर रखती है। तो सोल कहती है कि पहली मुलाकात तो बहुत बुरी थी। तो इसकी दोस्त पूछती है कि क्या तुम्हारा क्रश चेंज हो गया है? तो सोल अपनी दोस्त से पूछती है कि मेरा पहला क्रश कौन था? तो इसकी दोस्त बताती है कि इसका पहला क्रश ताइसंग था। सोल ने कल ताइसंग को बता दिया था कि वो इसे पसंद करती है। तो सोल इस लेटर को पढ़ती है जो इसने ताइसंग को दिया था और कहती है कि ये बहुत एम्बेरसिंग है। संजय अपने घर में एक्सरसाइज कर रहा होता है। सोल संजय को कंप्यूटर पर मैसेज करती है, उसको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजती है, मगर संजय इसको रिजेक्ट कर देता है। तो सोल सोचती है कि हम एक दूसरे से दूर होते जा रहे हैं। अगले दिन सोल स्कूल जा रही होती है तो एक लड़की व्हील चेयर पर थी।
इसकी चीजें नीचे गिर जाती हैं। सोल जाने ही लगती है इसकी हेल्प करने के लिए, मगर संजय भागकर इस लड़की की हेल्प कर देता है। सोल संजय को देखती है और हेलो कहने लगती है, मगर संजय इसे देखकर बस में चला जाता है और इसे इग्नोर करता है। सोल भी बस में चढ़ जाती है। सोल संजय से बात करने लगती है और कहती है, तुम भी इसी बस में स्कूल जाते हो? क्या तुम भी सेम वक्त में स्कूल जाते हो? फिर संजय कहता है कि आज मेरा एक कंपटीशन है, इसलिए मैं जल्दी जा रहा हूँ। सोल इससे कहने लगती है कि तुम्हारा कौन सा कंपटीशन है? तो संजय कहता है, अगर मैंने तुम्हें इस बारे में बता दिया तो तुम वहाँ भी पहुँच जाओगी। तो अचानक बस रुक जाती है। सोल को संजय बैग से पकड़ लेता है। अब इनका स्टॉप आ जाता है। संजय बस से उतर जाता है, मगर सोल रश में फंस जाती है और इसका अम्ब्रेला गिर जाता है। वो बस से उतर नहीं पाती और बस का डोर बंद हो जाता है। सोल ड्राइवर को कहती है कि मुझे उतरना है, मगर ड्राइवर इसकी बात नहीं सुनता। अब संजय बस के पीछे दौड़ने लगता है। सब स्टूडेंट संजय को देख रहे होते हैं और सोल भी बहुत हैरान हो जाती है। संजय बस के पीछे भागने लगता है और ड्राइवर को बस रोकने के लिए कहता है, तो बस रुक जाती है। सोल बस से नीचे उतर जाती है और संजय इसे कहता है कि तुम ठीक तो हो। सब स्टूडेंट्स इनको देखकर बहुत खुश हो रहे होते हैं। संजय कहता है कि तुम बस से उतरी क्यों नहीं? सोल कहती है कि तुम्हारा शुक्रिया। फिर संजय गुस्से से कहता है कि ये मैंने तुम्हारे लिए नहीं किया, इस अम्ब्रेला के लिए किया है। सोल कहती है कि तुम ऐसा दोबारा मत करना। संजय कहता है कि स्मोकिंग करने वाली लड़की तो मेरे से ऐसी बात ना ही करे। तो सोल कहती है कि मैं तुम्हें कैसे समझाऊं, तुम मेरे हाथ सूंघ कर देख लो। संजय इसे इग्नोर करता है। इस पर सोल अपनी उंगलियां संजय के नाक के अंदर डाल देती है। ये एक बहुत फनी सीन था और सोल के लिए बहुत एम्बैरेसिंग मूवमेंट भी था। फिर संजय इसकी उंगली पीछे करके कहता है कि सच में इसमें से कोई स्मेल नहीं आ रही। सोल अपने हाथ को मारने लगती है और कहती है कि तुम क्या करती हो सोल। ये सब सीन संजय का दोस्त भी देख रहा होता है। अब वो इसे तंग करता है। वो कहता है कि तुमने कहा था कि वो तुम्हारी दोस्त नहीं है, लेकिन तुम इसके साथ स्कूल आते हो। फिर इसका दोस्त कहता है कि इसका क्रश तो ताइसंग है, इसने कल ताइसंग को चॉकलेट भी दी थी। तो संजय पूछता है कि ये कौन है? इसका दोस्त कहता है कि ये हमारे स्कूल का स्टूडेंट है और ये बहुत हैंडसम भी है। वो पूछता है कि क्या तुम उसे नहीं जानते? संजय बहुत गुस्से से जवाब देता है कि नहीं, मैं इसे नहीं जानता। इसका दोस्त कहता है कि तुम गुस्सा क्यों कर रहे हो? फिर संजय कहता है कि मुझे गुस्सा नहीं आ रहा। फिर वो वहाँ से चला जाता है। सोल अपनी क्लास में जा रही होती है कि इसे एक पोस्टर नजर आता है। वो एक स्विमिंग कंपटीशन का होता है। फिर सोल को याद आता है कि संजय ने एक इंटरव्यू में बताया था कि एक स्विमिंग कंपटीशन में इसने अपनी किडनी की सर्जरी करवाई थी और ये इसके करियर का लास्ट स्विमिंग कंपटीशन था।
अब सोल फिर सोंजे के पास आ जाती है और कहती है कि मैंने तुमसे बात करनी है, पर सोंजे इसे इग्नोर करके चला जाता है। सोल इसके पीछे आती है और कहती है, इस कंपटीशन में हिस्सा ना लो। तो सोंजे कहता है, पर क्यों? सोल कहती है कि इससे तुम जख्मी हो सकते हो और तुम कभी दोबारा स्विमिंग नहीं कर सकते। इसकी बात सब सुन रहे होते हैं, पर जब सोल फ्यूचर की कोई बात करती है तो अचानक सब टाइम रुक जाता है और सोंजे से दोबारा कहती है तो फिर भी टाइम रुक जाता है। सोल इसे अपने फोन पर मैसेज टाइप करके कहती है कि तुम कंपटीशन में हिस्सा ना लो, लेकिन फिर भी टाइम रुक जाता है और इसका मैसेज खुद ब खुद डिलीट हो जाता है। ये सब देखकर सोल बहुत हैरान हो जाती है। फिर सोंजे वहाँ से चला जाता है। अब सोल अपनी क्लास में होती है और सोचती है कि मैं फ्यूचर की कोई बात नहीं कर सकती। फिर वो अचानक ऊंची आवाज से कहती है कि ओबामा यूएस का प्राइम मिनिस्टर बन चुका है, तो भी टाइम रुक जाता है। अब सोल बहुत डर जाती है। अब सीन चेंज होता है और सोल सोच रही होती है कि अगर तुमने इस कंपटीशन में हिस्सा ना लिया होता तो आज तुम जिंदा होते। सोंजे फिर से स्विमिंग की प्रैक्टिस करता है और बहुत जल्दी से फर्स्ट राउंड कंप्लीट करता है। इसके टीचर इसको शाबाशी देते हैं। सोंजे के बाजू में दर्द हो रहा होता है, पर वो इस बारे में किसी को कुछ भी नहीं बताता। एक दूसरा कॉम्पिटिटर इसे कहता है कि तुम्हारी अभी सर्जरी हुई है, तुम कंपटीशन क्यों कर रहे हो? तो सोंजे कहता है कि तुम मेरे से डर रहे हो कि तुम मेरी वजह से कंपटीशन जीत नहीं पाओगे। फिर वो वहाँ से चला जाता है। सोल इस जगह आ जाती है। वहाँ पर कुछ लड़के इसको देखते हैं और कहते हैं कि ये लड़की तो वही है। अब सोंजे भी यहाँ आ जाता है और सोंजे इसे देखकर आगे चला जाता है। सोल इसके पीछे जाती है और कहती है कि मुझे मालूम है कि मैं लाइन क्रॉस कर रही हूँ, मगर सोंजे सोल की कोई बात नहीं सुनना चाहता था। सोल कहती है कि तुम इस कंपटीशन में हिस्सा ना लो, मगर सोंजे इसकी कोई भी बात नहीं मानता और कहता है कि मैं बस स्विमिंग करना चाहता हूँ। फिर सोल इसे मनाने की कोशिश करती है, मगर सोंजे एक्सरसाइज करने के लिए चला जाता है। अब सीन चेंज होता है और हमें ताइसंग को दिखाया जाता है। इसने कुछ लड़कों के साथ लड़ाई की हुई होती है और अब ये पुलिस स्टेशन में होता है। इसके फादर इसको बचाने के लिए वहाँ आते हैं। इसके फादर भी पुलिस ऑफिसर होते हैं। इनके आने पर ताइसंग वहाँ से चला जाता है। ताइसंग किसी की भी कोई बात नहीं सुनता। अब सीन चेंज होता है और हमें संजय को दिखाया जाता है। वो प्रैक्टिस करके घर आ रहा होता है कि इसे कोई औरत मिलती है। वो इसे कहती है कि मुझे डोनेशन दो। फिर वो कहती है कि तुम पानी से दूर रहो क्योंकि एक भूत तुम्हारा पानी में इंतजार कर रही होती है और वो तुम्हें मार देगी। असल में वो औरत सोल ही होती है। वो संजय को कंपटीशन में हिस्सा ना लेने के लिए मना रही होती है। संजय इस औरत की बात मान लेता है और वहाँ से चला जाता है। अब सोल खुद से बात करते हुए कहती है कि तुम मेरी बात मान लो, तो अचानक सोल का नोट गिर जाता है। इसका नोट ताइसंग के पास चला जाता है। ताइसंग के मुंह पर बहुत जख्म के निशान होते हैं।
तो सोल इससे पूछती है कि तुमने लड़ाई की है और फिर कहती है कि मुझे मेरा नोट वापस करो। असल में ताइसंग सोल को पसंद करता है और वो इसे नोट नहीं देता। कल सोल ने ताइसंग को एक लेटर दिया था जिसमें लिखा था कि वो उसे बहुत पसंद करती है, मगर ये सोल तो टाइम ट्रेवल वाली फ्यूचर वाली लड़की थी। फिर सोल इसके जख्म पर दवाई लगाती है और कहती है अगर तुम लड़ाई ही करते रहे तो स्कूल वाले तुम्हें निकाल देंगे। फिर ताइसंग सोल को तंग करने के लिए वो नोट उसे नहीं देता तो अचानक वो नोट पानी में गिर जाता है। इस पर सोल ताइसंग से बहुत नाराज हो जाती है। फिर सोल गुस्से के मारे वहाँ से चली जाती है। ताइसंग इसको मनाने के लिए इसके पीछे जाता है तो सोंजे इन दोनों को देख लेता है। तो सोंजे को पता चलता है कि ये औरत और कोई नहीं बल्कि सोल थी। सोंजे कहता है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो? तो ताइसंग सोल को मजाक में कहता है कि तुम पकड़ी गई। सोंजे सोल को कहता है कि तुम यहाँ मजाक कर रही हो। फिर सोंजे गुस्से के मारे वहाँ से अपने घर चला जाता है। सोल इसको ऊंची आवाज से कहती है कि मैं सच बोल रही थी, मैं भूत देख सकती हूँ और तुम पानी से दूर रहना। अब सोल को मालूम होता है कि सोंजे इसके घर के सामने रहता है। सोंजे कान में हेडफोन्स लगाकर स्विमिंग प्रैक्टिस के लिए सोच रहा होता है कि अचानक इसे बार बार सोल याद आती है। सोल अपने घर की खिड़की से सोंजे को कहीं जाते हुए देखती है। सोंजे पूल पर स्विमिंग करने के लिए जाता है। स्विमिंग करते हुए भी सोंजे को सोल की बातें याद आती हैं कि तुम कंपटीशन में हिस्सा ना लो और सोंजे की बाजू में भी बहुत दर्द हो रहा होता है। सोंजे नहा रहा होता है कि इसके दो दोस्त इसके स्विमिंग पैंट्स चुराने के लिए वहाँ आते हैं और सोल भी वहीं होती है और इसकी पैंट्स नहीं लेके जाने देती। इनके शोर की वजह से सोंजे वहाँ आ जाता है तो सोल वहाँ छुप जाती है। सोल सोंजे से डर कर भाग रही होती है। फिर सोंजे इसे पकड़ लेता है और ये दोनों पूल में गिर जाते हैं। सोल को देखकर संजय को बहुत गुस्सा आ जाता है कि वो इसकी पैंट्स चुरा रही होती है। सोंजे अपनी पैंट सोल के हाथ में देखकर बहुत हैरान होता है। सोल इसको समझाने की कोशिश करती कि मैंने एक ख्वाब देखा था जिसमें तुम मर जाओगे, पर जब भी सोल मरने की बात करती है तो टाइम रुक जाता है और सोंजे इसकी कोई बात नहीं सुन पाता। सोंजे को लगता है कि सोल कुछ भी नहीं बता रही। सोंजे इस पर बहुत गुस्सा करता है और वहाँ से चला जाता है, पर ये सब सुनकर सोल रोने लगती है। सोंजे अपने घर आता है तो इसे एक कॉल आती है। इसका फ्रेंड बताता है कि कुछ लड़के इसकी स्विमिंग पैंट चोरी करने के लिए हॉल में आए थे। ये सब सुनकर सोंजे हैरान रह जाता है और सोंजे को मालूम होता है कि इसकी पैंट सोल ने नहीं बल्कि उन लड़कों ने चोरी करनी थी, तो वो बहुत शर्मिंदा होता है और वहाँ बहुत तेज बारिश होने लगती है। अब सोल बहुत उदास होती है और बारिश में भीग रही होती है। वो रोड क्रॉस करने लगती है कि, कि एक कार सोल को टक्कर मारने लगती है तो सोंजे जल्दी से आकर इसे पकड़ लेता है और इससे पूछता है कि तुम ठीक हो। सोल बहुत डरी हुई होती है और सोंजे को गले लगा लेती है।
अब सीन चेंज होता है और हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है। ये सब सोंजे का फ्लैशबैक होता है। सोंजे एक डिलीवरी बॉय है। वो एक रॉन्ग एड्रेस पर पार्सल लेकर आता है, मगर इसे सही एड्रेस नहीं मिल रहा होता। तो सोल इसके पास भागकर आती है क्योंकि वहाँ बहुत तेज बारिश हो रही थी। तो वो अपनी अम्ब्रेला इसकी तरफ करती है। सोंजे इसको देखता रहता है। ये पार्सल सोल का ही होता है। वो अपना पार्सल सोंजे से लेती है और अपनी अम्ब्रेला इसे देकर वहाँ से चली जाती है। अब सोंजे इसकी केसेट शो पर आता है तो वहाँ सोल सो रही होती है। सोल गिरने ही लगती है कि, कि सोंजे अपनी बाजू आगे कर लेता है तो सोल इसकी बाजू पर ही सो जाती है। सोंजे इसे बहुत प्यार से देख रहा होता है। अब सोल की आंख खुल जाती है तो सोंजे डर के मारे कोई भी केसेट पकड़ लेता है और इसको पैक करने का कहता है। फिर सोंजे वहाँ से चला जाता है। असल में सोंजे सोल को पहले से ही पसंद करता था, तो जब प्रैक्टिस के दौरान सोल ने इसे गले लगाया था तो वो बहुत हैरान रह गया था और वो सोच रहा था कि क्या ये एक ख्वाब है। और जब सोल ने सोंजे को फ्रेंड रिक्वेस्ट सेंड की थी तब भी सोंजे बहुत खुश था, मगर इसके डैड अचानक इसके रूम में आ गए थे और इस पर गलती से रिजेक्ट पर क्लिक हो जाता है। तो सोंजे अपने डैड पर बहुत गुस्सा करता है कि आप नॉक करके मेरे कमरे में क्यों नहीं आए। सोंजे रोज इसे स्कूल जाते हुए देखता था। अब हमें दोबारा वही सीन दिखाया जाता है जब सोंजे ने सोल को कार से बचाया था। सोल के टाइम ट्रेवल की वजह से फ्यूचर चेंज हो रहा था। अब हमें एक सीन दिखाया जाता है जिसमें फ्यूचर वाले सोंजे के पास सोल की एक पिक्चर होती है। फ्यूचर वाले सोंजे के पास सोल और सोंजे दोनों की एक पिक्चर होती है। और इसी के साथ हमारा ये एपिसोड खत्म होता है। अगर आपको हमारा ये एपिसोड अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।